जी हाँ, नमस्कार मित्रों, I hope you are all in good health and spirits. तो ये लेटेस्ट Economic Survey में कुछ नए शब्दों का प्रयोग हुआ है कि अमेरिका और यूरोप में Front-loading किया गया Economic stimulus पैकेज का, जिसके चलते उनकी Economy में Overheating की प्रॉब्लम हो गई है। तो ये क्या कहना चाहता है? वो के जी एफ मूवी के अंदर वो सलाम रॉकी भाई के पास एक बड़ी सी मशीन गन होती है, कंटिन्यूसली वो ट्रिगर दबा के रखता है, दे दनादन गोलियाँ छूटती हैं, लेकिन उसके चलते आप समझते हैं नली बैरल गर्म हो जाएगा, ठंडा नहीं हो पाएगा और उसके चलते बंदूक काम करना बंद कर दे। तो हम कहें गन ओवरहीट हो गई। अभी उसमें वो टशन दिखा सकता है कि देखो मैं तो सिगरेट जला रहा हूँ उस पर, बट इन रियलिटी आप समझते हैं कि वो अच्छी चीज़ नहीं है, क्योंकि उसी वक्त बाकी जो दुश्मन है उसको गोली मार देंगे और वो मर जाएगा, उसकी तो बंदूक काम करती नहीं। सिमिलरली Economy के अंदर Overheating की प्रॉब्लम होने का मतलब क्या है? गवर्नमेंट और आरबीआई दे दनादन बहुत सारा पैसा Economy में डाल दे जीडीपी को ग्रो करने के लिए, लोन सस्ते कर देंगे, टैक्स में माफ़ी, Subsidy देंगे वगैरह। तो समझो उन्होंने ट्रिगर कंटिन्यूसली दबाना शुरू किया, जिसके चलते जीडीपी बहुत तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाएगा, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाएगा, जस्ट लाइक ये मशीन गन सस्टेन नहीं कर पाएगी, गर्म हो गई, तो हम कहें Economy ओवरहीट हो गई। फिर तकलीफें आएंगी, महंगाई बहुत बढ़ जाए, वर्कर की शॉर्टेज हो जाए, शेयर मार्केट अचानक से ऊपर चला जाए और फिर नीचे गुब्बारे की तरफ फट जाए वगैरह वगैरह। अब ये सारी जो चीज़ें उसको हम आराम से पढ़ते हैं। एक जनरल आइडिया तो आपको मिल गया, लेकिन यूपीएससी के एमसीक्यू टिक करने हैं तो आपको और पता होना चाहिए कि एक्स लीड्स टू वाई, क्योंकि वो ज़्यादातर एमसीक्यू खासकर ऐसे कंसेप्ट में पूछे जाते हैं, ये पॉइंट करेंगे आरबीआई तो ऐसा होगा कि नहीं, गवर्नमेंट ऐसा करेगी तो डॉलर स्ट्रॉन्ग या वीक होगा कि नहीं वगैरह। तो इसको धीरे से अब समझते हैं सारे टर्म्स को। जो लोग पहले से अपने चैनल को देख रहे हैं उनको सब पता है, पर नए विद्यार्थियों के लिए पहले हमको कंसेप्ट समझना होगा GDP growth क्या है, फिर हमको समझना है Economic stimulus क्या है, फिर हम पाएंगे ये Front-loading और Overheating के लिए, और उसके बाद बोनस में Quantitative easing और Fed Tapering, ये दो शब्दों को भी समझना है। So one by one we will start. First of all, what is GDP? GDP का मतलब है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद, कि अपने देश में एक वर्ष के अंदर जितने भी वस्तु और सेवाओं का कुल उत्पादन हो रहा है उसका अंतिम बाजार मूल्य क्या है, वो it is the market value of all the final goods and services produced in a single year, उसको हम कहते हैं जीडीपी। मान लीजिए लास्ट ईयर इंडिया के अंदर 200 लाख करोड़ का प्रोडक्शन हुआ और इस साल इंडिया के अंदर 220 लाख करोड़ का प्रोडक्शन हुआ, तो कंपेयर टू लास्ट ईयर ये कितना ग्रो हुआ है? 10% ग्रो हुआ है। तो हम कहेंगे ये जो 10% है वो है GDP growth या Economic growth, आर्थिक वृद्धि दर। ये कंसेप्ट है। अब दूसरा कि ये जीडीपी कैलकुलेट कैसे करेंगे, 200 लाख करोड़ या 220 लाख करोड़ तुम नंबर लाए किधर से? जीडीपी कैलकुलेट करने के अलग अलग फार्मूला है। एक सिंपल सा फार्मूला अभी समझ लेते हैं, Expenditure Method, क्योंकि आगे Economic stimulus और Front-loading में भी वो कंसेप्ट जानना जरूरी होगा।
कुल मिलाकर जीडीपी को कैसे गिनते हैं तो उसका ये सिंपल फॉर्मूला है। पहले आप ऐड करो कंजम्पशन, पब्लिक ने जितना शॉपिंग किया तो मतलब उसका प्रोडक्शन हुआ होगा, तो उन नंबर को ऐड करो। फिर आई फॉर इन्वेस्टमेंट, फिर गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। मान लीजिए सरकार किसानों से मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर अनाज खरीद रही है, तो इसका मतलब किसान ने वो अनाज पैदा किया होगा और जो भी चीज़ पैदा हुई तो उसको हम क्या कहेंगे, जीडीपी का हिस्सा है, तो जी फॉर गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। मान लीजिए भारत से दार्जिलिंग की चाय एक्सपोर्ट हुई, तो एक्सपोर्ट हुई इसका मतलब क्या, भारत में बनी थी और जो भी बना था प्रोड्यूस हुआ था वो जीडीपी है, तो X for export and minus import. बाहर से हम लोग फरारी कार इंपोर्ट करें तो वो भारत ने तो पैदा नहीं की, तो अपने जीडीपी का हिस्सा नहीं, तो उसको माइनस करो। तो consumption plus investment plus government expenditure plus export minus import, that is GDP. Of course इसके अंदर भी और बारीक चीज़ें होती है, ट्रांसफ़र पेमेंट को गिनेंगे कि नहीं गिनेंगे, जो इंपोर्ट किया और डबल काउंटिंग होगा कि नहीं, पर वो सब समझने बैठे समझो एक घंटा तो GDP Calculation में ही चला जाता, तो अपना मेन मुद्दा जो है Overheating वो रह जाएगा। तो अभी के लिए एक्सेप्ट करो कि हाँ ऐसी फॉर्मूला है और इन नंबर्स को आप ऐड करते हैं तो जो मिलता है उसे हम कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी। ठीक है, तो हमने समझा जीडीपी और GDP growth क्या है। अभी नेक्स्ट मुद्दा है Economic stimulus क्या है। मित्रों ये Economy के अंदर हर साल जो Budget, Economic Survey, पूरे साल के एनुअल Current Affairs होते हैं, उसकी मैं फ्री सीरीज चलाता हूँ जिसको मैं कहता हूँ Win23 सीरीज। इसके आपके previous power point lecture handout कुछ भी मिस हो गया तो उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं mrunal.org/win23 पे। और इसी सीरीज़ का नेक्स्ट Free Lecture होगा 22 मार्च रात 9 बजे, जिसमें ये जीएसटी, इनकम टैक्स, नया पुराना स्लैब और जितने नए अपडेट्स थे budget, taxation, subsidy, disinvestment, deficit के, वो उस दिन मैं कवर करने वाला हूँ। So take benefit of that also. उसका भी फ्री रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में, अनलॉक कोड यूज़ करें mrunal.org। खैर वापस आते तो अपना मुद्दा था GDP growth समझ लिया, अभी नेक्स्ट समझना Economic stimulus क्या है। Economic stimulus यानी आर्थिक प्रोत्साहन। जब किसी देश की गवर्नमेंट या Central bank को लगे Economy में काफ़ी मंदी आ गई है, जीडीपी बहुत गिर रहा है, तो उसको बेहतर करने के लिए वो क्या कर सकते हैं। <clears throat> आरबीआई अपनी तरफ से सस्ते लोन देना शुरू करे, उसके वास्ते वो सीआरआर कम कर दे, एसएलआर कम कर दे, रेपो रेट कम कर दे, ऐसे ऐसे खेल कर सकता है। लोन सस्ते हो जाएंगे तो आप सोचो अपने जीडीपी के फॉर्मूला पर क्या असर होगा। पब्लिक दे धनाधन शॉपिंग करेगी, लोन सस्ता है तो यानी कंजम्पशन बढ़ जाए। मान लीजिए पहले 10 का कंजम्पशन हो, अभी 15 का हो जाए। उसी तरह लोन सस्ते हो रहे हैं तो मुकेश अंबानी, अदानी, वो लोग भी ढेर सारा लोन लेके कुछ नया अपना फैक्ट्री एक्सपेंशन शुरू करेंगे, तो इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगा, तो स्वाभाविक है उस हिसाब से जीडीपी बढ़ेगा। आरबीआई अपनी तरफ से ये जो खेल करे उसको हम क्या कहते हैं, Monetary policy, मौद्रिक नीति।
सरकार भी अपनी तरफ से Economy को ग्रो करने के लिए क्या कर सकती, टैक्स में माफ़ी दे दे, Subsidy देना शुरू करे किसानों को, ये फर्टिलाइजर खरीदने का इतना Subsidy लो, बिजली आपको मुफ्त में इसके लिए इतना Subsidy लो वगैरह। मिनिमम सपोर्ट प्राइस को बढ़ा दिया जाए कि पहले मान लीजिए सरकार किसानों से गेहूँ दो हज़ार रुपये पर खरीदती हो, फिर बढ़ा के बोल दे अब से दो हज़ार पाँच सौ में, तो किसान को भी उतना पैसा ज़्यादा मिले और वो अपनी चीज़ों को एक्सपांड। पब्लिक प्रोजेक्ट्स को बढ़ाया जाए, हाईवे, हॉस्पिटल, सड़क बहुत दे धनाधन नया बनाना शुरू करे ताकि स्टील सीमेंट इंडस्ट्री में नए नए प्रोडक्शन हो, जॉब्स क्रिएट हो सके। तो सरकार अपनी तरफ से ये सब कर रही है, वो क्या उसकी Fiscal policy का हिस्सा है, लेकिन उसमें नॉर्मल की जगह ये एक्स्ट्रा एफर्ट डाले जा रहे हैं, उसको हम क्या कहें, Fiscal stimulus है। तो आरबीआई और गवर्नमेंट मिलकर ऐसा जो करे उसे हम कहते हैं Economic stimulus. उससे Economy पर क्या असर होगा, तो आप अपनी फॉर्मूला को याद करोगे, ये सब के चलते अल्टीमेटली कंजम्पशन बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, गवर्नमेंट ने अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया, बराबर कि एमएसपी पहले जो था उससे ज़्यादा खर्चा करके गेहूं खरीदा जाए, और उन सब के चलते जो प्रोडक्शन बढ़ा तो एक्सपोर्ट बढ़ जाएंगे। As a result what will happen, economic stimulus के चलते GDP growth रेट भी बढ़ जाएगा। कि मान लीजिए पहले 200 लाख करोड़ का प्रोडक्शन हुआ, अभी 220 लाख करोड़ का प्रोडक्शन, तो हम कहें टेन परसेंट। अगर सरकार ऐसा नहीं करती तो हो सकता है सिर्फ एट परसेंट ही आने वाला था। Okay, so GDP growth understood, economic stimulus understood. अभी लेटेस्ट Economic Survey ऐसा बोल रहा है कि अमेरिका और यूरोप में भी ऐसा Economic stimulus तो दिया, लेकिन उसमें Front-loading किया गया था और Front-loading के चलते Overheating हो गई। तो वो क्या बोलना चाहता है, मान लीजिए सरकार और आरबीआई ने तय किया हो कि Economic stimulus के नाम पे लोन सस्ते किया, टैक्स में माफ़ी, Subsidy, ये सब करके अगले दस महीने में दस लाख करोड़ रुपए नीचे डालने Economy में। तो नॉर्मली वो क्या कर सकते थे कि जनवरी से लेके अक्टूबर दस महीने हर महीने एक एक लाख करोड़ रुपए रिलीज करो, तो one plus one plus one plus one plus one ऐसा करो दस महीने तक, तो दस लाख करोड़ हो जाएंगे। तो ये तो नॉर्मल अप्रोच हुआ। Front-loading का मतलब क्या होता है कि शुरुआती चरण में सामान्य से अधिक पैसा डाल दिया जाए, कि शुरुआत में एक एक लाख करोड़ नहीं, पहले दो महीने तीन तीन लाख करोड़ डाल दो और फिर बाकी के महीने जीरो पॉइंट फाइव जीरो पॉइंट ऐसा करते रहो, तो भी अल्टीमेटली जवाब तो दस ही आना है, राइट। पर यहाँ पर क्या है, जो डम्बेल्स है उसमें शुरुआत में बहुत ज़्यादा वजन उसने डाल दिया, तो उसको हम कहते हैं front loading, putting more money in the initial phase. ये ऐसी बात है कि मान लीजिए आप जिम में कसरत कर रहे हैं और आपने सोचा कि अल्टीमेट गोल है कि मैं दस किलो की बारबेल या डम्बेल से मेरे को वजन उठाना है, तो पहले महीने आप दो किलो की प्लेट उठाओ, दूसरे महीने और दो किलो ऐड करो, मतलब चार हुए, फिर तीसरे महीने और ऐड करो छः हुए, फिर चौथे महीने और प्लेट ऐड करो, आठ किलो की प्लेट उठा रहे करके आप दस जा सकते। Front-loading में क्या हो कि डे वन से ही आप कहने मैं तो पहले ही महीने में चार किलो की प्लेट उठा लूँगा और फिर बाकी महीने दो दो किलो और उसमें ऐड करता रहूँगा, एंड अल्टीमेटली आप दस किलो पर पहुँचे। So that is front loading.
स्टैगर्ड अप्रोच क्या हो सकता है कि रुको देखो चलो, जैसे तो पहले महीने एक महीने की प्लेट उठाओ, दूसरे महीने उसमें एक और ऐड करो प्लस टू हुआ, फिर तीसरे महीने लगे नहीं अब तो मैं ज़्यादा कर सकता हूँ तो और दो किलो ऐड करो तो चार हुआ, फिर उसके बाद के महीने में छः ऐड करो ताकि आपका सीधा दस हो जाए। तो ऐसा स्टैगर्ड अप्रोच भी हो सकता है। खैर अमेरिका यूरोप वालों ने Front-loading चालू किया। Front-loading का क्या फ़ायदा हो सकता है कि शुरू में ही ज़्यादा एफर्ट डाल दोगे तो अच्छा हो जाए, ऐसी उनकी शुभ इच्छा थी, they had some noble objective, पर उसके चलते उनकी Economy में Overheating हो गया, ऐसा Economic Survey बोल रहा है। तो Overheating का मतलब क्या है? तो Front-loading किया गया अमेरिका और यूरोप के अंदर कि Economic stimulus के नाम पे जो भी सस्ते लोन देने थे, टैक्स में माफ़ी देनी थी, हाईवे हॉस्पिटल सड़क बनानी थी, बहुत ज़्यादा पैसा शुरुआती स्टेज में, शुरुआती महीनों में उन्होंने डाल दिया, जिसके चलते आप समझ सकते हैं कि कंजम्पशन बढ़ेगा, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ेगा और ढेर सारा पब्लिक मतलब शॉपिंग कर रही है तो डिमांड बढ़ेगी। गवर्नमेंट भी अपनी तरफ से हाईवे हॉस्पिटल बना रही है तो उसी हिसाब से स्टील सीमेंट इंडस्ट्री की डिमांड बढ़ेगी। लेकिन सामने उतना रॉ मटेरियल तो था नहीं, क्योंकि कोरोना के चलते ग्लोबल सप्लाई चेन में सब डिसरप्शन हो गए थे, लॉकडाउन चल रहा था। तो क्या हो रहा है, मांग बढ़ रही है लेकिन उत्पादन उतनी तेज़ी से बढ़ेगा नहीं, क्योंकि रॉ मटेरियल ही नहीं आ रहा है, पीछे सप्लाई चेन बर्बाद है। तो स्वाभाविक है डिमांड बढ़ रही है, सप्लाई बढ़ नहीं रही, तो महंगाई हो जाएगी कि पचास किलो का, पचास रुपये पर किलो का ऑनियन हो सकता है एटी या हंड्रेड का हो जाए। तो यानी कि Inflation, महंगाई की प्रॉब्लम हो गई। आप करने चले थे GDP growth, पर आ गया क्या, महंगाई। तो ये जो फिनोमिना हो रही है इसका मतलब क्या, Economy ओवरहीट हो रही है कि normally C I G X M formula से जो धीरे धीरे ग्रो करना था, अपन आपने इधर आंच बढ़ा दी, इसकी फ्लेम को बहुत तेज कर दिया। कैसे? Stimulus देकर, जिसके चलते ये ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ी से बढ़ जाएगा तो ग्रोथ जो ठीक ठाक होगा वो होगा, अपन सामने महंगाई बढ़ गई। So that is first feature of a overheated economy. MCQ में याद रखना है, Economy ओवरहीट हो जाती तो उसका क्या लक्षण होता है, तो एक कि वहाँ पर महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आगे बढ़ते हैं और क्या क्या फीचर होते हैं ओवरहीटेड Economy के। स्टेज वन में गवर्नमेंट ने ये बहुत सारा Stimulus दिया, जिसके चलते डिमांड बढ़ गई, पब्लिक दे धनाधन शॉपिंग कर रही। तो अब फैक्ट्री कंपनी वालों को लगे कि हमको ज़्यादा लोगों को नौकरी पे रखना चाहिए क्योंकि ज़्यादा प्रोडक्शन करना है, लेकिन वो ये बहुत तेज़ी से हो रहा है तो वर्कर्स उतने जल्दी मिलेंगे नहीं, जो अभी स्कूल कॉलेज में है जिसको पास होना बाकी है तो वर्कर तो है नहीं। So it will be a tight labour market, मतलब वर्कर की सप्लाई कम है। जब भी वर्कर की सप्लाई कम होगी तो स्वाभाविक है वर्कर अपनी सैलरी पहले से ज़्यादा मांग लेगा, खासकर जो फ्रीलांस प्रोजेक्ट करते हो। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोई यूट्यूब में वीडियो एडिटिंग का काम करता हो और वो एक वीडियो एडिट करने का मान लीजिए पाँच सौ रुपये लेता हो, लेकिन कोरोना में बहुत सारी ई लर्निंग वाले आ गए, सभी कोचिंग वालों को अपना वीडियो डालना है तो डिमांड बढ़ जाए, तो वो सीधा कि मैं एक वीडियो का अब सीधा पाँच हज़ार रुपये एडिट करने का लूँगा, क्योंकि उसको पता है कि सामने सब हैं देने वाले। So it will result into wage hikes. मजदूरों की काबिलियत से ज़्यादा मुंह फाड़ के उसको पैसा देना शुरू हो जाएगा। या जो नॉर्मल रेट चलनी चाहिए कि एक वीडियो एडिट करने का मान लीजिए पाँच मिनट का वीडियो पाँच सौ रुपये होने चाहिए तो पाँच हज़ार मांगना शुरू करे, तो ये भी एक जात का Inflation ही है। और वो उसके पास पाँच हज़ार आए जिसकी चलते वो दे दनादन स्विगी जोमेटो से पच्चीस हज़ार की चीज़ें खाने के लिए मंगाए, तो उधर भी डिमांड बढ़ेगी और महंगाई बढ़ेगी। सो दैट विल हैपन। अब इसका नेक्स्ट स्टेज, पांचवा चरण क्या होगा कि ये करने के बाद भी कोई वीडियो एडिटर मिल नहीं रहा है, तो आप लो स्किल्ड वर्कर्स को, जिसने कोई वीडियो एडिटिंग का कोर्स नहीं किया, ऐसे ही दो चार उसको कट लगाने आते हैं, ऐसे लो स्किल वर्कर्स को भी आप नौकरी पे रख लोगे, क्योंकि आपको तो बस वीडियो बना के डालने। उसी तरह फेसबुक, गूगल वगैरह में क्या होगा, उनको लगे कि ये तो अब पूरी Economy ऑनलाइन चल रही है कोरोना लॉकडाउन के चलते, और उसके चलते बहुत सारे डिजिटल एडवर्टाइजमेंट के अपने को स्कोप बन जाता है, तो वो क्लाइंट्स को फ़ोन करने के लिए बहुत सारे मार्केटिंग एजेंट और उन सबको रखना शुरू करें, भले उसकी उतनी स्किल टैलेंट ना हो। So it will result in over hiring, ज़रूरत से ज़्यादा लोगों को नौकरी दिया जाए। बट अल्टीमेटली ये जो Economic stimulus है, कभी तो सरकार बंद करेगी ना कि अब लोन सस्ते नहीं होंगे, अभी Subsidy खत्म होगी वगैरह। तो जब ये stimulus ख़त्म कर दिया जाएगा, there will be mass firing, layoffs, नौकरी से सबको निकाल दिया जाएगा, जो अभी आजकल आप न्यूज़ में रोज़ देखते हैं, फेसबुक ने दस हज़ार को निकाले वगैरह। तो ओवर हीटेड Economy का दूसरा फीचर क्या है जो एमसीक्यू में आपको याद रखना है, ओवर हीटेड Economy का फीचर होता है टाइट लेबर मार्केट कंडीशन, यानी कि shortage of workers, wage hikes and over hiring of low skill workers. ये सब होता है। ये कब होता है? जब Economy ओवरहीट हो रही है। फिर अल्टीमेटली जब गवर्नमेंट आरबीआई अपना stimulus हटा देगी तो वो सारे लोगों की नौकरी चली जाएगी, वो उसके बाद एंड रिजल्ट होगा। So that is understood. Front loaded economy के अंदर डिमांड बढ़ी तो प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए मजदूर की जरूरत है, वेज हाइक, Inflation हुआ, over hiring, low skill workers वगैरह, आप समझ गए। अभी आगे बढ़ते हैं। ओवर Front-loading कर रही है सरकार, दे दनादन पैसा डाल रही है Economy में, सस्ते लोन, टैक्स ब्रेक वगैरह, जिसके चलते स्वाभाविक है इन्वेस्टमेंट वाला कंपोनेंट भी बढ़ेगा। अब इन्वेस्टमेंट वाला कंपोनेंट बढ़ेगा, उस हिसाब से आप सोचो पब्लिक दे दनादन शेयर मार्केट में पैसा डालना शुरू, क्योंकि लोन सस्ते हैं। कुछ लोग सस्ता लोन लेकर ये सोचे कि मुझे लोन का ब्याज फाइव परसेंट देना है और शेयर मार्केट में पैसा डालूँ तो पंद्रह परसेंट मुझे रिटर्न मिलता है, तो मैं उधर जाता हूँ। So it will result into share market bubble. अचानक से शेयर मार्केट में बहुत तेजी हो जाए, जो शेयर की वैल्यू आठ सौ रुपये होनी चाहिए वो सीधा चार हज़ार का हो जाए। Unreasonable valuation of the startup company, जिस स्टार्टअप कंपनी की कैपेसिटी होगी मान लीजिए वो सौ करोड़ का सेल ला सकती है, कस्टमर ला सकती है, वो भी कि नहीं अभी तो इतना तेजी है तो हम तो पाँच सौ करोड़ कर देंगे। So it will all result into asset bubble, चाहे शेयर के प्राइस हो चाहे मकानों के प्राइस हो, बहुत डिमांड बढ़ जाएगी, भाव बढ़ जाएंगे, बहुत ऊपर गुब्बारा चढ़ जाएगा। लेकिन फिर ये तो अभी stimulus है इसलिए चला, फिर जब सरकार और आरबीआई stimulus को विड्रॉ कर लेती है, जैसे अमेरिका में किया गया जिसको हम कहते हैं यूएस Fed Tapering, जिसके बारे में अभी आगे और समझे, तो स्वाभाविक है शेयर मार्केट गिर जाएगा, sharp fall when the stimulus is removed. तो यहाँ पर भी Overheating क्यों हुआ? क्योंकि सरकार ने और आरबीआई ने बहुत सस्ते लोन वगैरह दे दिया और उसके चलते शेयर मार्केट और एसेट बबल क्रिएट हो गया, तो ये भी ओवर हीटेड Economy का एक फीचर है। तो याद रखना है एमसीक्यू के लिए, ओवर हीटेड Economy में फीचर क्या होता है? Share market bubble correct, asset bubble correct. Asset bubble भी जरा और समझना हो तो ऐसी बात है, <clears throat> सस्ते लोन मिल रहे हैं तो बड़े-बड़े लोग, अमीर लोग बहुत सारे लोन पे नए-नए बंगले मकान खरीदना शुरू करेंगे, तो रियल एस्टेट सेक्टर में काफ़ी तेज़ी आ जाएगी। एक जात का एसेट बबल कि जो मकान की वैल्यू दो करोड़ होनी चाहिए सीधी पाँच करोड़ सात करोड़ हो जाए, लेकिन वो कभी सस्टेन नहीं कर पाएगा क्योंकि जब सरकार stimulus निकाल लेगी तो तब रियल एस्टेट सेक्टर में मंदी आ जाएगी, पुराने मकान बिक नहीं रहे और नए मकान फिर कोई बनाएगा नहीं क्योंकि पुराने बिके नहीं, तो स्टील इंडस्ट्री में मंदी आ जाए, सीमेंट इंडस्ट्री में मंदी आ जाए और उसके चलते स्टील सीमेंट इंडस्ट्री के अंदर लोगों को नौकरी से निकाल दिया जाए, ले ऑफ कर दिया जाए, तो ये सब भी उसके नेगेटिव इफेक्ट होंगे। तो इन सबको मैं अगर कंबाइन करूँ जो मैंने आपको बताया सर्कल में कि एक तो सप्लाई डिसरप्शन और महंगाई बढ़ गई, फिर ये सब लेबर मार्केट के अंदर प्रॉब्लम आए और फिर ले ऑफ हो गया, फिर ये शेयर मार्केट बहुत चढ़ गया <clears throat> फिर गिर गया, एसेट बबल आया, स्टील सीमेंट इंडस्ट्री में प्रॉब्लम। तो ये सब जो कंबाइंड चीज़ आप देख रहे हैं इसी के साथ जुड़ा कंसेप्ट है Economy की Overheating. अर्थव्यवस्था एक ऐसी तेजी से बढ़ रही है जो दीर्घ अवधि में वहनीय नहीं है। When economy is growing at a pace that is unsustainable in the long run. Just like कि आप ये मशीन गन को कंटिन्यूसली ट्रिगर दबा रहे हैं, आपको लगता है दे दनादन गोलियां छूट रही है, पर उसकी नली गर्म हो रही है और बंदूक जैम होने वाली है, ओवरहीट होने वाली है, दैट इज द सीन. तो बस उसी तरह ये Overheating हुआ जो मैंने आपको बताया। Overheating वाली Economy के फीचर क्या होंगे आपने एमसीक्यू में याद रखने। पहला, महंगाई बहुत बढ़ जाएगी, करेक्ट है। लेबर की शॉर्टेज हो जाएगी, करेक्ट है। Stock market में बबल, शेयर मार्केट बहुत तेज़ी से, वो हमने देखा, एसेट बबल आप समझते हैं। ट्रेड इम्बैलेंस, ट्रेड इम्बैलेंस ऐसे होगा कि बहुत लोन सस्ते हो गए और उसमें भारत की पब्लिक बाहर से बहुत ज़्यादा लग्जरी स्विट्जरलैंड की रिस्ट वॉच और ये वो मंगवाना शुरू करे तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का इम्बैलेंस हो जाएगा। Exchange rate इंस्टेबिलिटी भी उसी कारण हो सकती है। वो कैसे? तो रूपी डॉलर का सप्लाई जो पहले नॉर्मल था उसमें अचानक से दे धनाधन डॉलर्स भारत में ज़्यादा आना शुरू हो जाए और उनके खुद के Economy के अंदर और नए सेट ऑफ प्रॉब्लम हो जाए। उसी के साथ जुड़े अभी कुछ और कंसेप्ट हैं। सो बोनस कंसेप्ट हम लोग समझ लेते हैं। Quantitative easing क्या है और Fed Tapering क्या है। तो अब तक हमने GDP growth, stimulus, front loading और Overheating समझा। अभी दो नए कंसेप्ट समझने, quantitative easing and front Fed tapering. कुल मिलाकर बात ऐसी है, कोरोना के बाद अमेरिका के Economy को वापस खड़ा करने के लिए उनकी Central bank यानी यूएस फेडरल रिजर्व, उसने लोन बहुत सस्ते कर दिए। अब उसने जो लोन सस्ते कर दिए उस चीज़ को हम कहते हैं Quantitative Easing किया गया। ये 2020 की हम बात करें, जिसके मतलब उसने अपना सीआरआर कम किया होगा, एसएलआर कम किया होगा, रेपो रेट कम किया होगा वगैरह, तो लोन सस्ते हो गए। अब लोन उसने सस्ते करे, ऑब्जेक्टिव क्या था, पब्लिक दे धनाधन शॉपिंग करे। लेकिन उसी वक्त अमेरिका के इन्वेस्टर, जिसको हम इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से बोले फॉरेन इन्वेस्टर, उन्होंने अमेरिका से ढेर सारे डॉलर लोन में ले लिए और फिर ये सोच के कि ये सारा पैसा लाके इंडिया के शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करता हूँ, क्योंकि इंडिया में अब ये आईटी सेक्टर, फार्मा सेक्टर, ये सब में बहुत तेज़ी है, लॉकडाउन हो गया इसके चलते। So then what will be the impact on India? ये दे धनाधन ढेर सारे डॉलर इंडिया में ला रहे हैं तो इंडिया का शेयर मार्केट बहुत ऊपर चढ़ जाएगा, क्योंकि ये दे धनाधन शेयर्स मुंह मांगे दाम पे खरीद रहे हैं। पैरेलली क्या होगा, डॉलर कमज़ोर हो जाएगा, क्योंकि इंडिया के मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ जाएगी और जिस भी चीज़ की सप्लाई बढ़ती है तो सस्ता हो जाता है। तो डॉलर विल गेट वीक कि पहले सेवेंटी फाइव रुपये में मिलता हो वो सस्ता हो गया, यानी सेवन जीरो सेवेंटी रुपये में मिलता। हम ये भी कह सकते हैं रुपया स्ट्रांग हो गया, वो भी सेम चीज़ है। और जॉब में बहुत ज़्यादा हायरिंग, वो स्टार्टअप में दे धनाधन नौकरियाँ मिलना शुरू हो जाए। तो ये हुआ पहला चरण जिसको हम कहते हैं Quantitative Easing 2020 में। लेकिन मैंने आपको बताया ये लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल नहीं है। और पैरेलली एक और तकलीफ होती है, रशिया यूक्रेन के अंदर युद्ध हो जाता है, उसके बाद ये पोटाश फर्टिलाइज़र महंगा हो जाए, क्रूड ऑयल महंगा हो जाए, जिसके चलते महंगाई वैसे भी बढ़ जाए, तो भारत के अंदर प्रोडक्शन कम हो जाएगा, भारत के एक्सपोर्ट कम हो जाएंगे। तो यही फॉरेन इन्वेस्टर जो दे धनाधन पैसा ले गए, अब क्या सोचे नहीं इधर मज़ा नहीं है, निकल जाते। और वो अपना पैसा निकाल कर तो शेयर्स को वो लॉस में बेच बेच कर भागना शुरू करे, तो वापस इंडिया का शेयर मार्केट गिरना शुरू हो जाए, बियरिश मार्केट हो जाए। सो देन नेक्स्ट स्टेज जो 2022 तक आता है, जिसको हम कहते हैं Fed Tapering. Fed Tapering क्या है? अमेरिका में महंगाई से लड़ने के लिए उनकी Central bank ने लोन के ब्याज दर महंगा करना शुरू किया। मतलब वो क्या करेगा, अभी सीआरआर बढ़ा देगा, एसएलआर बढ़ा देगा, रेपो रेट बढ़ा देगा, ताकि सब चीज़ें महंगी हो जाए। और साथ ही साथ भारत में भी शेयर बाजार से फॉरेन इन्वेस्टर वैसे भी भाग रहे थे। अब इसकी कंबाइंड इफेक्ट में भारत के ऊपर बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट होगी। खैर, सबसे पहले अमेरिका ने जो किया उसकी बात करें। <clears throat> अमेरिकन Central bank ने सोचा कि अभी महंगाई 2022 में बहुत बढ़ रही है, तो महंगाई से मुझे लड़ना है, तो मैंने लोन्स को महंगा करना चाहिए। तो 5% में अगर 2020 में लोन मिल रहा है तो वो लोन को महंगा करके 8% करवा दे। उसके लिए वो क्या है, सीआरआर बढ़ा दे, एसएलआर बढ़ा दे, रेपो रेट को बढ़ा दे, ऐसा कुछ हो। So then loans will become expensive. ये जो काम किया गया उसको हम कहते हैं Fed Tapering. अब Fed Tapering की इंडिया पर क्या असर होगी? पैरेलली मैंने आपको बताया कि भारत का शेयर बाजार गिर रहा था क्योंकि रशिया यूक्रेन क्राइसिस चल रही थी। तो मान लीजिए 2020 में इंडिया का शेयर मार्केट 15% रिटर्न दे रहा हो, हो सकता है 2022 में इंडिया का शेयर मार्केट में सिर्फ 4% ही आप इन्वेस्ट करो और 4% ही आपको मुनाफा दिखे। तो ये जो फॉरेन इन्वेस्टर है वो अब क्या सोचेगा, वो ये सोचेगा।
कि इंडिया के शेयर मार्केट में मैं पैसा रखता हूँ, मुझे तो फोर परसेंट ही प्रॉफिट होता है, जबकि अमेरिका के अंदर लोन के ब्याज दर एट परसेंट चले, तो क्यों ना मैं अमेरिका वापस चला जाता हूँ और उसकी कोई कंपनियों को बॉन्ड में इन्वेस्ट करके मैं पैसा कमा लूँ, या वहाँ किसी को लोन में मैं सीधा पैसा दे के ज़्यादा रिटर्न कमा सकता हूँ। So I will pull out my money from Indian market and return to America. उससे चीज़ क्या होगी, वो भारत के अंदर से अपने इंडिया की कंपनियों में शेयर जो खरीदे उसको बेच देगा, तो उसको रूपी करेंसी में पैसा मिलेगा, उसको वो डॉलर में कन्वर्ट करवाएगा फॉरेक्स डीलर के मार्फत और फिर लेके भाग जाएगा। तो यानी इंडिया के मार्केट में डॉलर की शॉर्टेज, तंगी शुरू हो जाएगी, और जिस भी चीज़ की शॉर्टेज होती है वो महंगा हो जाता है। तो पहले अगर डॉलर सेवेंटी फाइव रुपी में बिक रहा हो एक एक डॉलर, तो बढ़ के हो जाए एटी रुपी, तो हम क्या डॉलर स्ट्रांग हो गया, रुपया वीक हो गया, <clears throat> जिसके चलते भारत में इंपोर्टेड क्रूड ऑयल और उसके चलते पेट्रोल डीजल सब महंगा हो जाए, तो हम कहें इंपोर्टेड Inflation, बाहर से महंगाई आयात हो रही है अभी, और वो पैसा लेके भाग रहा है तो भारत का शेयर बाजार गिर रहा है, तो fall in the share market. So these were some of the impacts of the US Fed tapering on India. खैर, तो कुल मिलाकर हमको जो समझना था हमने सारे टॉपिक्स देख लिए। GDP growth, economic stimulus, front loading, overheating, quantitative easing and Fed tapering. आगे के कार्यक्रम की मैं आपको बात करूं तो 22 तारीख बुधवार को Economy के फ्री अपडेट्स की मेरी लेक्चर सीरीज़, उसका नेक्स्ट लेक्चर होगा। ये Taxation, इनकम टैक्स, जीएसटी वगैरह के पूरे साल के अपडेट्स उसके बारे में। So that is on twenty second. ये तो Free Lecture है, फ्री अनलॉक कोड है Mrunal.org, लिंक में सब दिया है। उसके अलावा हर सोमवार रात आठ बजे Mrunal's Monday current affairs test series होती है, तो वो भी आप दे सकते हैं, नीचे सब डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा अनअकैडमी में अगर आप 2024 को टारगेट कर रहे हैं तो उसके लिए भी नए नए बैचेस 16 तारीख से लॉन्च हो चुके हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। discount कोड है Mrunal.org for extra discount. ये अनअकैडमी चीज़ क्या है? It is similar to like Netflix कि सारे शो अनलॉक हो जाते हैं, तो सभी टॉप टीचर्स के सब कोर्स अनलॉक हो गए, प्रीलिम और mains की टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, mains की test series with evaluation, doubt solving के अलग बैचेज हो, आपको नोट्स मिले, तो ये सबको कंबाइंड जो चीज़ है उसको कहें हम अनअकैडमी का ये यूपीएससी का कोर्स। और उससे भी अलग अलग काफ़ी टॉपर्स को फ़ायदा हुआ है, जैसे all India rank two, I S Jagriti Awasthi and so on. Courses शुरू हो चुके हैं, आप ज्वाइन करना चाहें discount कोड है Mrunal.org। बाकी Free लेक्चर्स वगैरह तो होते रहेंगे। Let's crack it.